नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ राजेंद्र प्रसाद और इस समय आप मेरे चैनल RAJPHOTOTECH को देख रहे हैं। इसके पहले वाले वीडियो में मैंने आपको बतलाया था कि कैसे आप इंटरनेट से Photoshop और Lightroom को फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। यह tutorial बहुत ही पसंद किया गया, पर कुछ लोगों की यह शिकायत थी कि उन्हें डाउनलोड करने में प्रॉब्लम आ रही है और कुछ लोगों ने डाउनलोड तो सक्सेसफुली कर लिया था पर उन्हें उस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने में प्रॉब्लम आ रही थी। इसलिए मैं इस tutorial में आपको बतलाने जा रहा हूं कि कैसे उन सॉफ्टवेयर को डाउनलोड किया जाए और कैसे उन्हें इंस्टॉल किया जाए। तो आइए आगे बढ़ते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने ऑलरेडी क्रोम को खोल रखा है और यहाँ पर गेट इनटू पीसी टाइप भी कर दिया है और आप देखेंगे कि यहाँ गेट इनटू पीसी के बहुत से साइट्स आ जाते हैं। एक्चुअली यह इतना पॉपुलर साइट है कि बहुत से अदर साइट्स भी इस नाम से वेबसाइट बनाने लगे हैं। एनीवे, जो ऊपर आए उसी को आप क्लिक कर दीजिए, या ऊपर वाले में कहीं दिक्कत हो तो दूसरे को भी आप ट्राई कर सकते हैं। जैसे मैं ये फर्स्ट वाले को ही क्लिक कर रहा हूँ, तो जैसे ही मैं आप इसको क्लिक करता हूँ एक नया स्क्रीन खुल जाता है। अब यहाँ से आप किसी भी सॉफ्टवेयर को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। अब मैं एक चीज़ आपको बतलाऊं कि कोई भी सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने के लिए आप इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर का उपयोग करें। आखिर यह इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर क्या होता है? एक्चुअली यह डाउनलोड को मैनेज करता है। मैनेज करने का मतलब कि डाउनलोड अच्छी तरह हो जाए, इसके लिए क्या-क्या करना है यह डिसाइड करता है। यह आपके डाउनलोड के स्पीड को भी करीब-करीब 5 टाइम्स फास्टर बना देगा। और इसके अलावा कभी-कभी ऐसा होता है कि आप बड़े सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर रहे होते हैं, जैसे कि Photoshop, यह 1 से 1.5 जीबी तक का होता है। तो इस बीच में हो सकता है कि आपको डाउनलोड को इंटरप्ट करना पड़े किसी कारण से, या हो सकता है कि आपकी इंटरनेट डाटा ही खत्म हो गई हो, तो इस डाउनलोडिंग को आपको बीच में रोकना पड़ेगा। लेकिन जैसे ही आप रोकेंगे और फिर से डाउनलोड करना स्टार्ट करेंगे तो यह फिर से शुरू से डाउनलोड करना स्टार्ट कर देगा। लेकिन अगर आपने इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर को इंस्टॉल कर लिया है तो यह प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी, यह वहीं से रिज्यूम डाउनलोडिंग कर लेगा जहां से इसने एंड किया था। सबसे पहला, आप अपने एंटीवायरस को ऑफ कर दें। जैसे कि मैंने यहाँ पर ये एंटीवायरस को लोड कर रखा है, ये ए वी जी एंटीवायरस है, तो प्रोटेक्शन इज ऑन, इसको मैं ऑफ कर देता हूँ। तो ये हमेशा याद रखें कि, कि वायरस प्रोटेक्शन को ऑफ कर दें। एक्चुअली होता क्या है कि इसमें जो सॉफ्टवेयर के जो क्रैक्ड फाइल्स हैं उनको यह एंटीवायरस वायरस की तरह ट्रीट करता है, उनको उड़ा देता है, जिससे कि होता यह है कि फाइल तो पूरी डाउनलोड हो गई, लेकिन उनके जो क्रैक्ड फाइल थे उसको एवीजी ने डिलीट कर दिया, जिससे कि आपकी सॉफ्टवेयर तो लोड हो जाएगी लेकिन उसे क्रैक करना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए पहली एडवाइस कि आप एंटीवायरस को ऑफ कर दें। उसके बाद आप डाउनलोड करना स्टार्ट करें और जैसा कि मैंने बतलाया कि आप इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर को इस्तेमाल करें। इसके लिए फर्स्ट हम इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर को ही इंस्टॉल करके देखते हैं कि इसे कैसे किया जाता है। इससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि किसी भी सॉफ्टवेयर, चाहे वो Photoshop हो या कोई और हो, उसे कैसे इंस्टॉल किया जाता है। मैं यहाँ पर सर्च में IDM या इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर को लिख रहा हूँ और गो बटन को दबा रहा हूँ। ये कुछ देर में ये यहाँ पर आपका सॉफ्टवेयर आ चुका है। क्योंकि इसे हमें डाउनलोड करना है तो हम इसे डबल क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप डबल क्लिक करेंगे आपके सामने एक दूसरा पेज खुल जाएगा जिसमें कि आप इसके डिटेल्स को देख सकते हैं। यहाँ एक बात भी ध्यान दें कि सॉफ्टवेयर के लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट है ये ज़रूरी देख लें, जैसे कि ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा रहना चाहिए, मेमोरी कम से कम एक जीबी रहनी चाहिए, हार्ड डिस्क स्पेस कितनी चाहिए इसको, प्रोसेसर पेंटियम 4 या लेटर हो। तो ये रिक्वायरमेंट आपके कंप्यूटर अगर पूरा करता है तो आप आराम से इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ पर ये जो डाउनलोड फुल सेटअप है इसको आप दबा देंगे। इसको दबाते ही आपके सामने एक नया विंडो खुल जाएगा और यह कुछ समय के बाद लिंक को एक्टिवेट कर देगा। इसका लिंक इस साइट पर नहीं रहता है, यह दूसरे साइट पर रहता है, वहाँ से यह इसको एक्टिवेट करता है। तो इसमें थोड़ा सा समय लग सकता है, इसलिए आपको पेशेंटली वेट करना होगा और यह आपके इंटरनेट डाउनलोड स्पीड पर भी डिपेंड करता है। डाउनलोड लिंक आपका रेडी हो चुका है तो आप डाउनलोड नाउ को दबा दें और जैसे ही इसे आप दबाएंगे थोड़ी देर बाद डाउनलोडिंग ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाएगी। देखिए ये डाउनलोडिंग यहाँ पर स्टार्ट हो चुकी है। यह 10.8 एमबी का सॉफ्टवेयर है और यह शो कर रहा है कि एक मिनट या दो मिनट में यह डाउनलोड हो जाएगा। तो अभी इसे डाउनलोड होने देते हैं और डाउनलोड होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, इसलिए हम सीधे आगे बढ़ते हैं। देखिए सॉफ्टवेयर यहाँ डाउनलोड हो चुका है। अब हम, मैं आपको बतलाता हूँ कि इसे कैसे आप इंस्टॉल कर सकते हैं। देखिए इसमें जो सॉफ्टवेयर्स आते हैं उनमें कुछ सॉफ्टवेयर्स जो होते हैं वे फुल्ली क्रैक्ड रहते हैं, इसलिए उनको सीधे इंस्टॉल किया जा सकता है। लेकिन कुछ सॉफ्टवेयर ऐसे मिलेंगे जिसके साथ उनकी पैच फाइल्स या क्रैक्ड फाइल्स रहती हैं, उस पैच को उस सॉफ्टवेयर में डालना पड़ता है, तभी यह काम होगा। जैसे ही आप किसी सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लें, तो उसे सेटअप करने के लिए आप पहले इंटरनेट को ज़रूर बंद कर दें। ये हमेशा याद रखिएगा, नहीं तो वो क्रैक आपका हो सकता है कि काम नहीं करे। तो मैं यहाँ पर इसको डिस्कनेक्ट कर दे रहा हूँ और मैं इस फाइल को खोलता हूँ। ये जिप फाइल्स होते हैं, ऑटोमेटिकली जिप में खुल जाएंगे, विन जिप में खुलेगा, या आप विंडो 7 या विंडो 10 में यूज कर रहे हैं तो डायरेक्टली ये उसके जिप में ऑटोमेटिकली खुल जाएगा। इसके बाद इसको यहाँ पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपको इसमें बहुत से फाइल्स दिखेंगे। इसमें ये जो फाइल है सेटअप एग्जीक्यूटिव, इसको आपको चलाना है। इसको क्लिक कर दें। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यह हो सकता है आपसे एक पासवर्ड मांगे, तो आपको पासवर्ड देना पड़ेगा। तो पासवर्ड होता है इसका, ये I get into PC होता है। तो ये मैं यहाँ से इसको कॉपी कर लेता हूँ। अब फिर मैं इसको खोलता हूँ और यहाँ पर इस पासवर्ड को पेस्ट कर देता हूँ और ओके बटन दबाते ही यह खुल जाता है। चूँकि आपको यहाँ सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है इसलिए इस पर क्लिक कर दें। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करें। यहाँ पर टर्म्स एंड लाइसेंस एग्रीमेंट को एक्सेप्ट कर लें, तब नेक्स्ट खुल जाएगा। यहाँ नेक्स्ट को दाब दें और क्रिएट एन आइकॉन है, इसको बना भी सकते हैं, ले भी सकते हैं या नहीं भी, इसको रहने दीजिए और नेक्स्ट दाब दें। और दाबते ही यह सॉफ्टवेयर लोड होना स्टार्ट हो जाएगा। देखिए सॉफ्टवेयर लोड हो चुका है, डेस्कटॉप आइकॉन भी बन चुका है। अब यहाँ फिनिश को दबाएं और फिनिश को दबाते ही एक डायलॉग बॉक्स आपके सामने खुल जाएगा जिसमें कि यह आपको आईडीएम के बारे में बतला रहा है। लेकिन आईडीएम तो लोड हो चुका है, लेकिन ये अभी क्रैक्ड वर्जन नहीं है। अगर इंटरनेट से कोई चीज़ डाउनलोड करना स्टार्ट करेंगे उस समय ऑनलाइन आईडीएम का साइट ये डिटेक्ट कर लेगा कि ये फ्रॉस्ट सॉफ्टवेयर है और उसको वो काम करने नहीं देगा, इसलिए इसको क्रैक करना पड़ता है। क्रैक कहाँ से करेंगे? ये जो दूसरा फाइल है इस पर ये फिक्स का फाइल है, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है I get into PC com fix. Fix को दाब देंगे, फिक्स को दाब देंगे तो यहाँ पर पैच एग्जीक्यूटिव आएगा। पैच एग्जीक्यूटिव को हमें पैच करने के काम में लाना है, लेकिन पैच कहाँ पर करेंगे? पैच जहाँ पर आईडीएम लोड हो चुका है वहाँ करेंगे। तो इसके लिए हम दिस पीसी को खोलते हैं, यहाँ पर सी ड्राइव को खोलेंगे और इसमें यह प्रोग्राम जहां डाउनलोड हुआ है उस फाइल को खोलेंगे। जैसे कि मैं ये प्रोग्राम फाइल्स में लोड होते हैं, या तो यह प्रोग्राम फाइल में होगा या प्रोग्राम फाइल 86 में होगा। यह 86 में मैं इसको खोल रहा हूं और यहाँ देखें इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर का ये फाइल आ गया, तो इसको खोल लेंगे। अब ये पैच फाइल है, पैच फाइल को सीधे इसमें खींच के देंगे या कॉपी करके पेस्ट कर देंगे। देखिए ये पासवर्ड मांग रहा है, मैंने पासवर्ड दे दिया है। ये एडमिनिस्ट्रेशन परमिशन मांग रहा है, यहाँ कंटिन्यू कर दीजिए और यह ऑटोमेटिकली यहाँ पेस्ट हो जाता है। जैसे देखिए यहाँ पर पैच पेस्ट हो चुका है, यही पैच है जो कि यहाँ पर था। अब पैच को खोल लेंगे।
और यहाँ येस कर दें और इस पैच को दाब दें और पैच को दाबते ही यह आपके सॉफ्टवेयर को पैच कर देगा, यानी इसका जो ऑटोमेटिक अपडेट होता है उसको ये डिसेबल कर देगा, जिससे यह सॉफ्टवेयर काम करता रहेगा। देखिए जैसे आपको वो दाबने के बाद आपको ये एक विंडो खुल जाएगा, यहाँ पर फिर आप पैच को दाब दें और पैच को दाबते ही देख लीजिए सक्सेसफुली पैच्ड यहाँ पर लिख दिया है। तो अब आपका यह सॉफ्टवेयर ऑलरेडी पैच हो चुका है, इसे आप यूज कर सकते हैं। अब मैं आपको Photoshop को डाउनलोड करके उसे कैसे सेटअप करेंगे इसकी विधि बतला रहा हूँ। मैं यहाँ पर Photoshop टाइप कर रहा हूँ। कुछ लोगों का यह भी सवाल था कि क्या इसमें विंडो के अलावा मैक वर्सन्स भी हैं। जी हाँ, यहाँ से आप मैक वर्सन्स भी डाउनलोड कर सकते हैं, इसलिए मैं यहाँ मैक वर्सन को ही सर्च करके दिखा रहा हूँ। Photoshop के बाद मैं यहाँ मैक लिख देता हूँ और यहाँ पर गो को दाब दें। गो को दाबने के कुछ समय के बाद आपको यहाँ पर ये आ जाएगा। देखिए जैसे एडोब Photoshop 2020 21.1.1 free download Mac OS, ये मैक का है। यहाँ आप सावधानी बरतेंगे कि अगर आपका ऑपरेटिंग सिस्टम मैक है तो मैक वाला सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है, अगर आपका ऑपरेटिंग सिस्टम विंडो है तो विंडो का ही सॉफ्टवेयर आप डाउनलोड करेंगे। एक का सॉफ्टवेयर दूसरे पर सेटअप नहीं हो सकता है। तो मैं यहाँ इस पर क्लिक कर देता हूँ। एक नेक्स्ट स्क्रीन खुल जाती है जहाँ पर इसका ओवरव्यू आपको मिलेगा Photoshop के बारे में। यहाँ आप एक चीज़ जरूर देख लें कि सिस्टम रिक्वायरमेंट क्या है। जैसे कि यह शो कर रहा है कि ऑपरेटिंग सिस्टम मैक के लिए है, टेन मैक टेन कम से कम या उसके बाद का होना चाहिए, या अगर इसके पहले का कोई वर्जन है तो उस पर यह इंस्टॉल नहीं होगा। रैम कम से कम फोर जी बी होनी चाहिए, hard disk space three G B बची होनी चाहिए और प्रोसेसर ये होना चाहिए। उसी तरह अगर आपको विंडो वर्जन लेना है तो मैं यहाँ केवल Photoshop लिख के दिखा रहा हूँ। तो ये देखिए एडोब Photoshop Lightroom आ गया, एडोब Photoshop 2020 ये विंडो वर्जन है, इसको आप क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही आपको दूसरा विंडो खुल जाएगा और आप यहाँ से ये सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर सिस्टम रिक्वायरमेंट जरूर देख लें। सिस्टम रिक्वायरमेंट में एक चीज़ जरूर ध्यान देंगे कि यह कंप्यूटेबल आर्किटेक्चर 64 बिट है या 32 बिट। अगर आपका विंडो 32 बिट है तो उस पर आप 64 बिट सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल नहीं कर सकते हैं। ये 64 बिट सॉफ्टवेयर है, इसलिए आपको वैसा सॉफ्टवेयर खोजना पड़ेगा जो कि 32 बिट होगा। और अगर आपका विंडो 64 बिट है तो उस पर आप 32 बिट या 64 बिट किसी को भी इंस्टॉल कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ सजेस्ट करूँगा कि 64 बिट विंडो को ही लोड कराएँ, क्योंकि अगर विंडो 32 बिट है तो वह केवल थ्री जी बी रैम को यूज करेगा, लेकिन अगर यह 64 बिट है तो वह वन टी बी तक रैम को यूज कर सकता है। इसलिए ऑलवेज 64 बिट विंडोज ही लोड कराइएगा। इसके बाद जैसे ही आप डाउनलोड नाउ को करेंगे तो आपका सॉफ्टवेयर थोड़ी देर बाद डाउनलोड होने लगेगा।
जैसे कि ये शो कर रहा है कि आपका डाउनलोड सेवन सेकेंड में स्टार्ट हो जाएगा। अब डाउनलोड नाउ को दबा दें। जैसे ही डाउनलोड नाउ नाउ को दबाएँगे, यह स्क्रीन आपके सामने खुल जाएगा और थोड़ी देर में सॉफ्टवेयर डाउनलोड होने लगेगा। आप देख रहे हैं यहाँ पर सॉफ्टवेयर डाउनलोड होने लगा है। यह 1.8 जीबी का है और इसमें 5 आवर्स लगेंगे। इतने देर तक रुकना पॉसिबल नहीं है, इसलिए फल पहले मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। अब आइए डाउनलोड करने के बाद इसे कैसे सेटअप करेंगे वो देखते हैं। मैंने ऑलरेडी इसे डाउनलोड करके रखा है। यह एक जिप्ड फाइल है। जिप्ड फाइल को खोलने के लिए आप इसे डायरेक्टली विंडो में खोल सकते हैं या विनजिप की मदद से भी खोल सकते हैं। विंडो 7 और विंडो 10 में यह डायरेक्टली खोला जा सकता है। जैसे ही इसको डबल क्लिक करेंगे यह ऑटोमेटिकली खुल जाएगा। चूँकि मैंने विनजिप का इस्तेमाल किया है तो यह इसमें खुल रहा है। अगर आप विंडोज में खोलना चाहते हैं तो आपका स्क्रीन जो है ऐसा आएगा। ये ये अभी विंडो के एक्सप्लोरर में खुला है। इसको डबल क्लिक कीजिए और डबल क्लिक के बाद आपको ये सब फाइल आएंगे। ये जो सेटअप है इसको जब आप क्लिकअप करेंगे तो आपका पहले फाइल एक्सट्रैक्ट होगा। एक्सट्रैक्ट कहाँ होगा उसका, उसका एक डेस्टिनेशन आपको देना पड़ेगा और उसके बाद एक्सट्रैक्ट को दबा दीजिए। यह थोड़ी देर में एक्सट्रैक्ट हो जाएगा। एक्सट्रैक्ट होने के बाद ये फाइल यहाँ खुल चुका है। इसको आप डबल क्लिक कीजिए, आपके सामने फिर सेटअप का फाइल आ जाएगा। ये ओरिजिनल सेटअप है। इसको जब आप क्लिक कीजिएगा तो आपकी सेटिंग स्टार्ट हो जाएगी। जैसे सेटअप एग्जीक्यूटिव को दबा दीजिए। याद रखिए आप इन नेट कनेक्शन को डिस्कनेक्ट जरूर कर दीजिएगा। मैंने नहीं किया था इसलिए मैं आप कर रहा हूँ। आपके सामने ये आएगा। लैंग्वेज को डिफ़ॉल्ट नॉर्थ अमेरिकन ही रहने दें और लोकेशन को भी डिफ़ॉल्ट ही रहने दें। कंटिन्यू कीजिए। कंटिन्यू करते ही सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन शुरू हो जाता है। जैसे आप देख रहे हैं इंस्टॉलेशन इंस्टॉलेशन 17% हो चुका है, लेकिन यह सॉफ्टवेयर ऑलरेडी मेरे कंप्यूटर में इंस्टॉल्ड है, इसलिए मैं इसको क्विट कर देता हूँ। और जब यह डाउनलोड हो जाए तो यह काम तो करने लगेगा, लेकिन इसमें होम स्क्रीन का एक प्रॉब्लम आता है। उस होम स्क्रीन के प्रॉब्लम को भी यहाँ से आप ठीक कर सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ दिया हुआ है होम स्क्रीन फिक्स, इसको आप Photoshop को इंस्टॉल करने के बाद क्लिक करेंगे। यहाँ ये येस कर दें और केवल ओके बटन को यहाँ पर दबा दें और जैसे ही दाबेंगे यह इसके होम स्क्रीन को यह क्रैक कर देगा या कहें उसको पैच कर देगा और ओके बटन को दबा दें। अब आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, केवल Photoshop के आइकॉन को दाबेंगे या प्रोग्राम फाइल में जाके आप जैसे ही यहाँ पर Photoshop को दाबेंगे यह सॉफ्टवेयर आसानी से खुल जाएगा। इसी तरह आप Lightroom को भी डाउनलोड और सेटअप कर सकते हैं।
आशा है ये अब आपको सेटअप में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट tutorial में। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन को दबा दें। तो मैं चलता हूँ, अभी तक के लिए अलविदा, थैंक यू. आशा है ये tutorial आपको पसंद आया होगा। अगर आप इसी तरह के इंटरेस्टिंग ट्यूटोरियल्स देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और नए वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए कृपया बेल आइकॉन को दबा दें। इस अंक में इतना ही। अब नए वीडियो के साथ मैं आपसे फिर मिलूंगा। तब तक के लिए हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। Good bye for now.